Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर टू। तो ध्यान दीजिएगा, the curved surface area of a cylindrical road, नहीं रोड नहीं है, राड है, राड होना चाहिए, लेकिन बुक में आपके रोड लिखा हुआ है तो ये this is mistake. Okay, the curved surface area of a cylindrical rod is 132 centimetre square. तो curved surface area दे दिया है एक cylindrical रॉड का, फाइंड इट्स लेंथ, उसका लेंथ फाइंड करना है, ठीक है। मान लीजिए कि ये cylindrical रॉड है आपका ये, और इसका curved surface area दे दिया है, ये रॉड है, और इसका जो curved surface area है वो दे दिया है 132 centimetre square. Find its length, इसका लेंथ फाइंड करना है, मतलब लेंथ मतलब ये फाइंड करना है। तो ये लेंथ जो होगा वो height के बराबर होगा, right. If the radius is 0.35 centimetre, यदि Radius क्या दे दिया है 0.35 सेंटीमीटर दे दिया है, तो यहाँ पर यहाँ सेंटर से जो है ये छोटा सा Radius जो है वो कितना है, ये वाला, ये आपका है 0.35 सेंटीमीटर Radius दे दिया है। तो हम यहाँ पे सॉल्व करेंगे। हमें दिया क्या हुआ यहाँ पे, सिंस हम यहाँ पे मान लेंगे जो पूछा है, फाइंड इट्स लेंथ पूछा है, तो let let the length of cylindrical rod, the length of cylindrical rod be h centimetre, ठीक है। ये जो है एल मैंने माना है, यही एल बराबर मान लीजिए क्या एच सेंटीमीटर है, ये ये लेंथ है, लेंथ को ही एच मान लिया हमने। ओके, तो करना कुछ भी मान सकते हैं आप, यहाँ पर एल भी रख सकते थे, कोई दिक्कत नहीं, एक्स सेंटीमीटर भी मान सकते थे, ठीक है, मानने में क्या जाता है। अब यहाँ पर जो दिया हुआ है, दे दिया है क्या, Surface area दे दिया है, curved surface area, तो लिख देंगे since given that curved surface area, curved surface area is equal to 132 centimetre square, it is given, it implies 2 pi r h is equal to 132 centimetre square, right. अब यहाँ से हम आ देखिए यहाँ पर 2 पाई आर एच में क्या पता है, आर पता है, एच निकाल लेंगे। एच क्या है, एच ही तो लेंथ है, length of the rod, length of the rod कहिए या फिर height ऑफ the rod कहिए। तो यहाँ पर रॉड जो है पतला होता है, इसलिए यहाँ पर लेंथ का यूज किया गया है। और जब उसका Base मोटा रहेगा, तो थोड़ा सा मोटा होकर जाएगा ऊपर, थिकनेस रहेगी ज़्यादा, तो उसको बोलेंगे क्या, height बोलेंगे, height का यूज करेगा, ठीक है। बस थोड़ा सा वही डिफरेंस है यूज करने में टर्म्स का। तो यहाँ पर देखिए पाई की वैल्यू नहीं दिया है, तो हम क्या करेंगे, twenty two by seven use करेंगे, इंटू are की वैल्यू दे दिया है जीरो पॉइंट यहाँ पर थ्री फाइव, तो लिख देंगे यहाँ पर zero point three five into h, h तो हमने माना ही था यहाँ पर, तो ये हो जाएगा वन हंड्रेड थर्टी टू। अब यहाँ पे सब कुछ ट्रांसपोज कर देंगे। देखिए ट्रांसपोज करने का तरीका क्या है, यदि कुछ कटने लायक है यहाँ पे तो कटा सकते हैं, उसके बाद से ट्रांसपोज करिए। जैसे यहाँ सेवन से कट जाएगा, सेवन सेवन, और ये पूरा कटेगा तो जीरो पॉइंट सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, तो जीरो पॉइंट जीरो फाइव आएगा ये, ठीक है। ये जो मैंने जीरो फाइव क्यों लिखा है, क्योंकि थ्री में नहीं जा पाएगा ना, सेवन से कटेगा तो पॉइंट तो लगाएंगे ही पहले पहले यहाँ पे, और थ्री में नहीं जा पाएगा, थर्टी फाइव में जाएगा डायरेक्ट, तो जीरो बढ़ा करके फाइव में ले जाएंगे, सेवन फाइव थर्टी फाइव, ठीक है। अब यहाँ पर आ गया हमारा two into twenty two into zero point zero five into H is equal to one hundred thirty two. अब यहाँ से एच बराबर लिख सकते हैं डायरेक्ट, तो इन सभी को जो इतना पूरा यहाँ दिया हुआ है इन सभी को हमें ट्रांसपोज करना पड़ेगा राइट हैंड साइड में, मतलब कि डिवाइड में जाएगा ये, क्योंकि ये पूरा जो है एच में मल्टीप्लाई किया गया है तो डिवाइड में आ जाएगा two multiply by twenty two into zero point zero five. अब इसको सॉल्व करते हैं, देखिए टू से यदि मल्टीप्लाई करेंगे इसमें तो ये आ जाएगा जीरो पॉइंट वन, ठीक है। फिर यहाँ से हम यदि कैंसिल आउट करें टू से, टू वन जा टू, टू वन जा टू, तो यहाँ क्या बचेगा टू सिक्स जा ट्वेल्व एंड टू सिक्स जा ट्वेल्व, फिर इलेवन सिक्स इलेवन जा इलेवन, इलेवन सिक्स जा इलेवन सिक्स जा सिक्सटी सिक्स, तो अब यहाँ बचेगा क्या सिक्स अपान, यहाँ हो जाएगा मल्टीप्लाई करने पे जीरो पॉइंट वन, ठीक है। और यहाँ पे अब टेन से मल्टीप्लाई कर दीजिए ऊपर और नीचे, तो ये खत्म हो जाएगा, मतलब ये हो जाएगा सिक्सटी, सिक्सटी अपान वन आ जाएगा, तो सिक्सटी अपान वन मतलब कि सिक्सटी आ गया। तो ये आ गया क्या sixty centimetre is the height of are the length of the cylindrical rod. तो ये लिख सकते हैं यहाँ पर hence, hence the length of, length of the cylindrical rod is 60 centimeter, right? This is your answer. Thank you so much for watching. Bye.